हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है नॉलेज ऑल अबाउट के इस वीडियो में। मैं हूं श्रवण पटवा। दोस्तों, मोबाइल और कंप्यूटर की मदद से Pdf File को ऑनलाइन एडिट कैसे करें। आजकल के डिजिटल और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत बार आप सभी ने देखा होगा कि ऑनलाइन फॉर्म भरने के समय निर्देश दिए होते हैं कि डॉक्यूमेंट्स को Pdf File में अपलोड करना है और उसका साइज भी दिया होता है। जब आपका Pdf File MB में हो और आपको उसे केबी में अपलोड करना हो तो दिक्कत होता है। आज हम आपको इस वीडियो में Pdf से संबंधित सभी ज़रूरी बातें सिखाने वाले हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो में हम Pdf से संबंधित यह मुख्य बातें जानने वाले हैं। दो अलग-अलग Pdf को कैसे जोड़ते हैं, Pdf के अंदर से एक्स्ट्रा जो पेज होता है उसे किस तरह आप अलग कर सकते हैं, Pdf को कंप्रेस और उसका साइज एमबी से केबी में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, साथ ही कन्वर्टर Pdf जैसे JPG to PDF, PDF to JPG, इस तरह का आप सभी को एक ही वीडियो में सभी जानकारी मिलने वाली है। साथ ही यह वीडियो थोड़ा लंबा होने वाला है, किंतु आप इसे शुरू से अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी मुख्य बात आपका अधूरा न रह जाए। इसी के साथ आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। आपको अपने मोबाइल और कंप्यूटर में ब्राउज़र को ओपन करने के बाद आपको गूगल के सर्च बॉक्स में I love P D F type करना है। I love P D F type करने के बाद आपको टॉप में दिखाई देगा I love P D F online P D F tools for P D F lovers. जो Pdf के लवर्स हैं वो यहाँ पे ज़रूर विजिट करें, आपको यहाँ सब कुछ फ्री में मिलने वाला है। इसी तरह इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप उसे एक्सेस करके आसानी से यहाँ पे पहुँच सकते हैं। इस प्रकार आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको I love Pdf का इंटरफेस दिखाई दे रहा है, जिसमें आपको मर्ज Pdf पे क्लिक करना है। सबसे पहले दो अलग-अलग Pdf को मैं जोड़ने के लिए बता रहा हूँ कि कैसे आप एक ही Pdf में उसे जोड़ सकते हैं। तो मर्ज Pdf ऊपर में दिखाई दे रहा है, जहाँ पे मेरा कर्सर है उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद सेलेक्ट Pdf फाइल्स का ऑप्शन आएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। दोस्तों, यहाँ आपको Pdf से संबंधित सभी काम जो है फ्री में होने वाला है, बस आपके पास नेट कनेक्टिविटी होना चाहिए। इसमें आप अपने फाइल्स को सिलेक्ट कर ले। इस प्रकार देखिए मैं वन टू दो Pdf सेलेक्ट किया, दो Pdf को एक में जोड़ने के लिए मैं बता रहा हूँ यहाँ पे। इस तरह यहाँ पे एक प्लस का जो साइन बना हुआ है, इस पर आप क्लिक करके दो से अलग अधिक Pdf को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। प्लस पे क्लिक करेंगे तो ऐड मोर का ऑप्शन आएगा, इसमें आप अलग Pdf को भी जोड़ सकते हैं। तो मैं दो ही Pdf को बता रहा हूँ। इस तरह आपका फर्स्ट Pdf, इसको आप ड्रैग करके इस तरह से फर्स्ट में किसको रखना है और सेकंड में किसको रखना है, थर्ड में किसको रखना है, एक दो से अधिक है तो इस तरह ड्रैग करके आप कर भी सकते हैं। इस प्रकार दो Pdf मैंने आपको दिखा दिया। उसके बाद यहाँ पे जो मर्ज Pdf दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जो डाउनलोडेड मर्ज Pdf जो है शो कर रहा है, इस पे आप क्लिक करके कर सकते हैं, या इस प्रकार आपको यहाँ पे भी दिखाई देगा कि आपका ये डाउनलोडेड हो रहा है। तो इस प्रकार इस पे ओपन करके आप देख पाएंगे कि दो Pdf को मैंने एक साथ जोड़ा था, आपने पहले देखा था, अब यह एक में हो गया है। कितनी आसानी से और कितनी जल्दी यहाँ पे हो जाता है। ये देखिए यहाँ पे टॉप में देख लीजिए, यहाँ पे दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का ये था एक Pdf और एक Pdf जो है ONGC का था। ये देखिए यहाँ से दूसरा Pdf है, ये दोनों एक में हो गया। इस तरह आप मर्ज, मर्ज करना जान गए। उसके बाद जो है स्प्लिट Pdf, जो हम लोग अभी Pdf बनाए हैं, दो Pdf को एक Pdf बनाए हैं, उसी को मैं एक Pdf को दो Pdf में कन्वर्ट करके दिखा रहा हूँ कि उसका दो कैसे बनाएंगे। स्प्लिट Pdf पे आपको क्लिक करना है, उसके बाद सेलेक्ट Pdf फाइल्स पूछ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद आपको फाइल सिलेक्शन करना है। जैसे अभी मैं इस तरह से ए वन Pdf है टू पॉइंट फोर एम बी का, अभी जो हम लोग किए हैं इसी को क्लिक कीजिए, फिर ओपन कीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख लीजिए कि दो, यहाँ पे दो ठो बना दिखाई दे रहा है, वन टू अठारह, एक से लेके अठारह पेज है। अब वन जो ए जो पी यहाँ पे है, इसको देखिए, या इसको भी कर सकते हैं वन टू एट या ऐसा, ठीक है। तो आपका रेंज दिखा रहा है वन से अठारह, एक से लेकर अठारह पेज तक है। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि रेंज दिया हुआ है फ्रॉम पेज वन टू अठारह, तो इस पे आपको ए वन रेंज, रेंज वन के लिए है। अब रेंज टू के लिए क्या करेंगे आप, रेंज टू, तो इस प्रकार आपको इस तरह से आपको जो है रेंज मोड का सिलेक्शन करना है। सबसे पहले आपको कस्टम रेंज पे क्लिक कर लेना है। कस्टम रेंज पे क्लिक करने के बाद आपका दो रेंज यहाँ पे बनेगा, रेंज वन और रेंज टू। रेंज वन में आपको कितने पेज से लेके कितने पेज तक का चाहिए, जैसे टोटल पेज वन से लेके अठारह तक है तो एक से लेके हम इसको यहाँ से इसको ड्रॉप डाउन से कर भी सकते हैं, अप डाउन। यहाँ पे वन से लेके मैं इसको सेवन तक किया। सेवन से करने के बाद रेंज ए वन है, रेंज वन में वन से लेके सेवन तक और रेंज टू में यहाँ पे एट से लेकर अठारह तक, आठ से लेकर अठारह तक। इस प्रकार आप देख सकते हैं इसका इंटरफेस की रेंज वन में वन से लेके सेवन तक है और यहाँ एट से लेके एटीन तक है। तो इस प्रकार हो गया। उसके बाद आपको जो है स्प्लिट Pdf पे क्लिक करना है। स्प्लिट Pdf पे जब क्लिक करेंगे तो आपका जो है एक Pdf जो है दो Pdf में डिवाइडेड हो जाएगा। जब कोई बड़ा Pdf होगा और उसको आपको अलग-अलग हिस्सों में बांटना होगा तो आप यहाँ जैसे मैं दो रेंज किया हूँ तो दो रेंज के जगह पे आप ज़्यादा रेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद आपका ये जो है डाउनलोडेड हो जाएगा। डाउनलोडेड होने के बाद आप ओपन करके देख सकते हैं कि ये देखिए रेंज मर्ज वन, वन से लेके सेवन रेंज वन रेंज है और एट से लेके एटीन तक जो है रेंज टू है। तो इस प्रकार आप ना एक Pdf को दो दो से चार Pdf भी बना सकते हैं। उसके बाद मैं आपको आपके Pdf का साइज, जैसे मान लीजिए एमबी में है उसको केबी में कैसे डिवाइड करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसमें आपको कंप्रेस Pdf पे क्लिक करना है। कंप्रेस Pdf पे क्लिक करने के बाद सेलेक्ट Pdf फाइल्स पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका जो है फाइल सिलेक्शन का ऑप्शन आएगा। जैसे यहाँ पे देख लीजिए इसका फाइल साइज जो है 2.48 MB का है। इसको रिसाइज करना है, कंप्रेस करना है, तो इस पर अपन क्लिक किए। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन आएगा, एक्सट्रीम कंप्रेशन और रिकमेंडेड पर्सनल लेस कंप्रेशन। तो इसमें जो तीसरा नंबर वाला होता है, देखिए गुड क्वालिटी गुड कंप्रेशन। तो इस प्रकार आप अपने आवश्यकता अनुसार उसका चयन कर लीजिए। इसमें इस पे मैं क्लिक किया थर्ड पे, सेकेंड वाले पे गुड क्वालिटी गुड कंप्रेशन वाले पे, उसके बाद कंप्रेस Pdf पे क्लिक किया। 2.48 MB का था, आपको यहाँ पे दिख जाएगा। देखिए 2.48 MB का था और यहाँ पे थ्री थ्री देखिए यहाँ पे लिखता है 2.48 MB का है, जिसको यह कंप्रेस बाई रिसाइज करके 339.91 KB का कर दिया है। तो इस प्रकार आपका डाउनलोडेड हो जाएगा। यहाँ पे कंप्रेस डाउनलोडेड कंप्रेस Pdf पे भी क्लिक करके कर सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे ऑटो डाउनलोड भी हो जाता है। उसके बाद ओपन करके आप उसको देख सकते हैं। इसमें ना आपका जो जो Pdf का क्वालिटी होता है बहुत ही अच्छा होता है। कंप्रेस करने के बाद भी इसका क्वालिटी आप देख सकते हैं कि ये कंप्रेस हुआ है। 2.48 MB से कंप्रेस होके कम के बी में हुआ है MB से। तो इस प्रकार देख सकते हैं कि इसका बहुत अच्छा क्वालिटी होता है। आपको जो फाइल साइज भी वहाँ पे भी मैं दिखा दे रहा हूँ। इस तरह देखिए यहाँ पे I love P D F merge compressor देखिए यहाँ दिखा रहा है थ्री थ्री नाइन के बी का है, जबकि हम लोग इसको किए थे two point four eight M B का था। तो इस प्रकार आप लोग जो है इसको कर सकते हैं। और थर्ड ऑप्शन में मैं बताने वाला हूँ कि convert convert PDF convert PDF पे जब क्लिक करेंगे तो इसमें देखिए कन्वर्ट Pdf बहुत सारा टूल्स दिया हुआ है। इसमें फंक्शन JPG टू Pdf, आप अपना JPG File से Pdf में बना सकते हैं और उसी के अनुरूप Pdf को JPG में, Word को Pdf में और Pdf को Word में, PowerPoint को टू Pdf, इसमें आप देख सकते हैं। मैं आपको सारा फंक्शन बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। आप अपने आवश्यकता अनुसार इस पर आ करके आप अपना काम कर सकते हैं। बहुत से ऐसे ऑफिस काम होता है कि कुछ जो फाइल होता है Pdf का उसमें कुछ चेंजेस करना रहता है नॉर्मली थोड़ा सा, तो उसके वजह से बहुत सारा टाइप करना पड़ता है। तो उस कंडीशन में क्या होगा कि आप Pdf Editor का इस्तेमाल करेंगे जब, जैसे Pdf to Word में कर लेंगे तो जो आपका Pdf होगा Word में कन्वर्ट हो जाएगा। तो Word में जब आपको थोड़ा मोड़ा चेंजेस करना है तो जहां आपको चेंजेस करना है वहां पे आप चेंज करके फिर से Pdf बना लीजिएगा। तो बहुत ही आसान है इसमें। मैं आपको JPG टू Pdf कर के दिखा रहा हूँ। इसमें सेलेक्ट JPG इमेज आपको फाइल चूज का ऑप्शन आएगा। इसमें आपका जो फाइल होगा, जैसे मान लीजिए ये JPG का फाइल है, यहाँ पे देख सकते हैं कि JPG File है दो सौ सैंतीस के बी का। इस पर क्लिक किए, क्लिक करने के बाद और इसमें एक से अधिक भी कर सकते हैं, जैसे एक है ये दूसरा, अच्छा हाँ देखिए दो सिलेक्शन हो गया, इसमें दो भी कर सकते हैं। तो इस पर ओपन पे क्लिक कीजिए।
उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा आपको, इसको भी ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे देखिए पोर्ट्रेट मोड और लैंडस्केप मोड, दो मोड होता है, इसमें आपको किसमें करना है। और पेज साइज़ जो होता है यहाँ पे देखिए दो पेज साइज आ रहा है, इसमें आप क्लिक कीजिए, नॉर्मली ए फोर साइज ही होता है। और इसमें नो मार्जिन, स्मॉल, बिग इस टाइप का मार्जिन के लिए आएगा, तो आप अपने हिसाब से चूज कर लीजिएगा। तो इसको JPG टू हम लोग Pdf करें तो कन्वर्ट टू Pdf पे क्लिक करेंगे। अब इसको कुछ ही समय में देखिएगा ये JPG से Pdf में बन जाएगा। ये देखिए दो फाइल था, वो JPG में था, ये देखिए यहाँ पे Pdf में आसानी से कन्वर्ट हो गया, बहुत ही आसानी से। इस प्रकार आप लोग भी कर लीजिए। और आपको अब JPG से Pdf में सिखा दिया, अब आपको Pdf टू JPG दिखा रहा हूँ, उसी को जो मैंने किया था अभी उसी को दिखा दे रहा हूँ। ऐसा ऑफिस काम या ऑनलाइन फॉर्म भरने समय बहुत बच्चे लोग को ज़रूरत पड़ता है, या जो ऑफिस काम में काम में काम करते हैं उन लोग के लिए बहुत अच्छा वीडियो है ये जानकारी। वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा ताकि आपको हर जानकारी जो है ना मिलती रहे। ये देखिए, ये इसको हम लोग क्लिक किए, क्लिक करने के बाद ओपन किए, उसके बाद देखिए पेज टू JPG। अब हम लोग को इसको क्लिक करें, यहाँ दो ऑप्शन आ रहा है, इसमें से अपने सुविधा अनुसार कर लीजिएगा। कन्वर्ट टू JPG, अब इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। जो लोग मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे आप लोग चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिएगा। इस तरह का हर नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल पर मिलती रहेगी। इस तरह ये कंप्लीट हो चुका है। यहाँ देखिए दो इमेज उसमें था, इसको हम लोग ओपन करके देखते हैं। ये देखिए ये JPG में हो गया। यहाँ पे देख सकते हैं फाइल नेम जे यहाँ पे दिखा रहा है, ये पहला है। तो इस प्रकार आप लोग कर सकते हैं उसको। ये देखिए ये दूसरा है। ये देखिए इस तरह से मैंने बता दिया आपको। आप लोग अपने सुविधा अनुसार इसका इस ऐप्स का जो इस्तेमाल कीजिए। तो इस तरह कन्वर्ट में आपको JPG टू Pdf और Pdf टू JPG बता दिया। उसी प्रकार जैसे आपको एक और बता रहा हूँ, जैसे Word टू Pdf, Pdf to Word में बताने वाला हूँ। जो आपका Pdf File होता है उसे Word में कैसे कन्वर्ट करेंगे। आप Pdf File को Excel में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। Pdf to Word, इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद सेम प्रोसीजर है, आपको फाइल सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। ये हो गया आपका, ये इसको करते हैं, ओपन किए, कन्वर्ट टू Word. आप यहाँ पे हमेशा देखिए जो प्लस साइन बना हुआ है, एक से अधिक भी कर सकते हैं। इस प्रकार आपका अपलोडिंग कंप्लीट हुआ। यह है कि आपका जितना नेट फास्ट होगा उतना जल्दी इसमें काम होगा। आप लोग के नेट पे डिपेंड करेगा कि आपका नेट कितना स्लो और फास्ट है। इस तरह से देख सकते हैं कि यहाँ notification D O C dot D O C X का लोगो लग गया है एक्सटेंशन। इसको हम लोग ओपन करेंगे। इसमें हम आपको Pdf से Word में कैसे कन्वर्ट करना है इसको बता रहे हैं। ध्यान से देखिएगा, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं कीजिएगा। ये देखिए आपका जो है यहाँ पे इस प्रकार ये इसका फ़ॉन्ट चेंज हो गया है। आप लोग यहाँ फ़ॉन्ट अपने हिसाब से सेट कर लीजिएगा। तो इस तरह जो है आपका Pdf से Word में कन्वर्ट हो, हो चुका है। तो इसमें आपको जहाँ भी एडिट करना होगा तो वहाँ पे आप लोग कुछ भी चीज़ आसानी से एडिट करके फिर से सेव कर सकते हैं। इस तरह से कहीं से भी, हालांकि ये यदि इंग्लिश में रहता तो आप लोग को ज़्यादा दिक्कत नहीं होता। ये हिंदी की वजह से इसका फ़ॉन्ट चेंज हो गया है। तो फ़ॉन्ट आप लोग अपने हिसाब से देख सकते हैं, यदि चेंजेस हो सके तो इसको सेट कर लीजिएगा। इसका टाइपिंग फ़ॉन्ट अलग होने के कारण इस प्रकार का शो कर रहा है। तो यदि ये इंग्लिश में टाइपिंग हुआ रहता तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होता। तो आप देख सकते हैं, अपने सुविधा अनुसार इसका इस्तेमाल कीजिएगा। इस ऐप्स के अंदर फ्री में जो भी करेंगे Pdf से रिलेटेड काम सब फ्री में होगा। और इसमें उसके बाद ऑल Pdf टूल्स पे जब क्लिक करेंगे तो आपको बहुत सारा ऑप्शन आएगा। इसमें रिपेयर ऐप्स, यदि किसी प्रकार का आपके ऐप्स में प्रॉब्लम है तो आप रिपेयर Pdf भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें आपको जैसे किसी पेज का जो Pdf होता है उसमें एक्स्ट्रा पेज होता है, तो इसमें एक्स्ट्रा पेज को कैसे हटा सकते हैं, इसमें देखिए रिमूव पेज भी दिया हुआ है, रिमूव पेज दिया हुआ है, एक्स्ट्रा पेज दिया दिया हुआ है और इसमें एडिट Pdf में दिया है एडिट Pdf. जब जैसे अभी हम लोग Pdf to Word convert किए तो डायरेक्ट इसमें एडिट Pdf पे क्लिक करके जब करेंगे तो आपका Pdf जो है उसी तरह ओपन होगा। अब उसमें आपको क्या लिखना है कहाँ पास, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर पाएंगे। वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसलिए मैं आपको करके नहीं बता रहा हूँ, आप अपने सुविधा अनुसार कर लीजिएगा। मैं इसमें बता दे रहा हूँ फंक्शन इसका। साथ ही जिस Pdf में आपका लॉक लगा हो, किसी Pdf में कोई अपना कोड लगा देता है, लॉक कर देता है, तो उस लॉक को भी आप यहाँ से आसानी से अनलॉक कर सकते हैं। अनलॉक करने के बाद जो है वो Pdf आसानी से आपका ओपन हो जाएगा। ये भी यहाँ पे एकदम फ्री होगा जो भी होगा। और साथ ही यहाँ पे उसके नीचे दिया है प्रोटेक्ट Pdf. किसी Pdf में यदि आपको पासवर्ड लगाना है तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। तो इस तरह इसमें Pdf से संबंधित जो भी काम होगा ना, बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम समय में हो जाता है। मैं इसको बहुत समय बहुत समय से प्रयोग कर रहा हूँ, इसलिए मैं इसको अच्छे तरह से जानता हूँ। आप लोग भी इसको इस्तेमाल कीजिए। इसका जो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, आप लोग आसानी से इसका इस्तेमाल कर पाएंगे और बहुत अच्छा लगेगा। एक बार करके देखिएगा। न जाने आप लोग कहाँ कहाँ भटके होंगे Pdf से को बनाने और Pdf से संबंधित जो भी है, लेकिन यहाँ आपको पता चल गया है आप लोग आसानी से। और साथ ही यहाँ पे साइन इन करके अपना अकाउंट भी इसमें बना सकते हैं। किस प्रकार का आपको अकाउंट बनाना होता है, बनाना है, साइन अप पे करके आप लोग I love Pdf का जो है एक आईडी जनरेट कर सकते हैं, फिर उसके माध्यम से आप लोग लॉगिन हो सकते हैं। अभी जो जानकारी मैं बताया उसको आप लोग मोबाइल के माध्यम से भी कर सकते हैं। मोबाइल के माध्यम से करने के लिए आप अपने मोबाइल के गूगल क्रोम ब्राउज़र ब्राउज़र को ओपन करें। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद राइट हैंड साइड के ऊपर में आप देखेंगे कि तीन डॉट डॉट बटन दिखाई देता है। उस पर जब आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल का इंटरफेस जो है ऐसा दिखाई देगा, जिसमें आपको एड टू होम स्क्रीन के अंतर्गत डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद जो है आपके मोबाइल का पेज अच्छे से ओपन होगा। जो भी नेट चलाएंगे उसमें जूम करके पेज को आसानी से देख सकते हैं। तो इस प्रकार आप लोग जो है मोबाइल के माध्यम से भी Pdf से संबंधित सभी काम आसानी से कर सकते हैं। I love Pdf का प्ले स्टोर से आप लोग ऐप्स भी डाउनलोड करके कर सकते हैं यदि मोबाइल के माध्यम से करना हो तो। नहीं तो जैसा मैंने आपको बताया है कि गूगल में जाके सर्च करके करना है, उस टाइप से भी करके जैसे बताया है आप लोग कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों आप लोग लाइक और लाइक तो करते हैं लेकिन कमेंट नहीं करते, तो कमेंट भी कीजिएगा, क्योंकि मैं आपको ऐसा हर टेक्निकल जानकारी चैनल पर मैं लाते रहूँगा। और आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ चैनल को शेयर कीजिए ताकि वो लोग भी हमसे जुड़ सकें। और इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching. धन्यवाद।